नमस्ते, आप सभी को स्वागत है एक नए वीडियो में। इस वीडियो में class 10 का मैथ का कुछ vvi objective question बताऊंगा। ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो प्लीज आप लोग इस बार बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो इस क्वेश्चन को एक बार जरूर देखिए। तो देखिए क्वेश्चन है, यदि ए और बी अभाज्य संख्या है तो लसा क्या होगा, यानी ए बी का लसा क्या होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि मान लीजिए आपके पास 2 और 3 यह एक अभाज्य संख्या है, तो इसका एलसीएम क्या होगा। तो आपको पता है कि इसको गुना कर देते हैं द्वितीय छह। जब अभाज्य संख्या रहे ना तो उसको क्या कर देते हैं, गुना कर देते हैं। तो मान लीजिए ए और बी अभाज्य संख्या है तो ए बी का लसा होगा ए गुने बी यानी ए बी, ठीक है ना। इसका ऑप्शन सी सही होगा। ठीक, समझ गए ना, कौन सही होगा, सी। कैसे करेंगे, जैसे मान लीजिए 7 रहे 13 रहे, आपको कहे कि एलसीएम क्या होगा, तो तेरह सते इक्यानवे होगा। इसी तरह से इसको भी बना लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। 13 और 19 के बीच समांतर माध्य है, यानी आपको माध्य पूछ रहा है कि 13 और 19 के बीच माध्य कितना है। माध्य याद करने आना चाहिए, काफी आसान क्वेश्चन है और इस तरह का क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में, समझ गए। तो सिंपल है, इस दोनों को जोड़कर और 2 है तो 2 से भाग दे दीजिए, 13 19 को जोड़ देंगे, जय गो रहेगा उतना को जोड़ दीजिएगा और जितना रहेगा उतना से भाग दे दीजिएगा। तो 2 गो है 1 और 2, तो कितना होगा 9 3 12 और 1 1 2 1 3 बाई दो, दो से कटेंगे तो 16, यानी इसका ऑप्शन बी सही होगा। ठीक है, कौन सही होगा, बी सही होगा। लाइक शेयर करते रहिए प्लीज, और आप सब हमें जरूर बताइए कि टोटल कितने क्वेश्चन सही हो। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, समझ गए ना। आप देख लीजिए एक बार किसी तरह से टाइम निकालकर। स अभाज्य संख्याओं को मस होता है। देखिए सब स अभाज्य संख्या उसे कहते हैं जिसका मस एक हो। क्या हो, एक हो, उसे क्या कहते हैं, स अभाज्य संख्या कहते हैं। ठीक है ना। जैसे मान लीजिए आप किसी भी संख्या के मस निकालिएगा और उसका मस क्या हो, एक हो, तो क्या है, सह अभाज्य संख्या है। ठीक, ऑप्शन कौन सही होगा, बी सही होगा। उसके बाद है 13 को मिलान चिन्ह है, मिलान चिन्ह कैसे लिखते हैं। तो मिलान चिन्ह आपको पता होना चाहिए, एक ऐसे लिखाता है, 2 ऐसे लिखाता है, 3 ऐसे लिखाता है, 4 ऐसे लिखाता है और 5 इसी को काट देते हैं तो 5 हो जाता है। ठीक है ना। तो आपसे 13 पूछ रहा है तो 13 कैसे लिखाएगा। देखिए 13 लिखने के लिए हम 2 बार 5 5 लिखेंगे, ठीक है, और एक बार 3 लिखेंगे।
पाँच पाँच दस तीन तेरह, इस तरह से नहीं है, अगर रहता तो ये सही होता, ठीक है ना। तो तेरह का मिलान चिन्ह इसमें नहीं है ऑप्शन में, ठीक है ना। याद रखिएगा कैसे लिखना है, इस तरह से रहे, पाँच के दो बार काट देंगे और एक तीन लिखेंगे, क्या हो जाएगा तेरह, ठीक। तो इसका ऑप्शन इसमें से नहीं है। 144 का अभाज्य गुणनखंड में दो का घातांक है। आपसे पूछ रहा है कि 144 के अभाज्य गुणनखंड में दो का कितने घातांक है, तो 144 का आपको अभाज्य गुणनखंड निकाल लेना है। जैसे मैं आपको बताता हूं, 144 दो से देंगे, 144 में दो से देंगे तो बहत्तर आएगा, फिर दो से देंगे छत्तीस आएगा, दो से देंगे अठारह आएगा, दो से देंगे नौ आएगा, अब दो से नहीं लगेगा तीन से लगेगा, तब हमें दो ही चाहिए था, दो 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 चार, यानी दो का घातांक चार है। इसका ऑप्शन सी सही होगा। कौन सही होगा? सी सही होगा, ठीक है। चलिए छह है, प्रायिकता किसी घटना ई के लिए P E plus P E नहीं होने की प्रायिकता क्या होता है? तो एक सूत्र याद रखिएगा, घटना ई घटना होने की प्रायिकता और ई नहीं होने की प्रायिकता, ठीक है ना। ई नहीं होने की प्रायिकता इस तरह से लिखे लिखा रहेगा, और ई नहीं, ई नहीं होने की प्रायिकता यानी इसको डैश यहाँ रहेगा, बराबर एक होती है। कितना होती है? एक। ऑप्शन बी सही होगा। ये सूत्र है, ठीक है ना। इससे आपको एग्जाम में क्वेश्चन हमेशा सब्जेक्टिव में भी आता है। दो छह चार पांच जीरो दो एक तीन दो का बहुलक क्या है? बहुलक यह है जो अधिक बार है। तो देखिए दो कितने बार है? तीन बार है। उसके बाद कोई नहीं है, यानी सबसे अधिक बार क्या है? दो ही है, तीन बार। तो इसका बहुलक ऑप्शन ए सही हुआ, ठीक। किसी पासे को फेंकने पर सम संख्या आने की प्रायिकता क्या होगा? पासा जिसको आप डाइस कहते हैं, आप सभी के पास होगा, जिसमें कितने परिणाम होते? एक, दो, तीन, चार, पांच, छ। इसके लिखने का मतलब यह है कि आप एक पासा की उछालिएगा तो उसमें एक आ सकता है या दो आ सकता है या तीन आ सकता है या चार आ सकता है या पांच आ सकता है या छह आ सकता है। तो कुल परिणाम कितना हुआ? छह हुआ। इससे आपसे पूछ रहा है कि सम संख्या आने की प्रायिकता कितना होगी? सम संख्या तो एक, दो, तीन, तीन से काट देंगे, तीन दूना छह यानी एक बट्टे दो इसका परिणाम होगा। कितना होगा? उसी में पूछता विषम संख्या आने की प्रायिकता कितना हो गई? तो एक, दो, तीन, इसका भी एक बटे दो होता, तो इसका भी आंसर एक बटे दो होगा, ऑप्शन डी।
यदि किसी वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर है, स्क्वायर है, तो इसकी परिधि होगी। आपसे पूछ रहा है कि किसी वृत्त का क्षेत्रफल दिया हुआ है कितना, एक सौ चौवन सेंटीमीटर, तो इसकी परिधि क्या होगी? तो क्षेत्रफल दिया हुआ है, तो पहले क्षेत्रफल का सूत्र निकालेंगे, लिखेंगे यहाँ क्षेत्रफल बराबर क्या है, वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, क्षेत्रफल एक सौ चौवन है, पाई के मान बाईस बटे सात गुने आर स्क्वायर। अब देखिए यहाँ क्या करेंगे, एक सौ चौवन हो जाएगा और ये गुने में सात हो जाएगा, इधर बाईस से भाग दे देंगे और यहाँ हो जाएगा आर स्क्वायर। तो बाईस से इसको काटेंगे, बाईस से काटेंगे तो बाईस सत्ते कट जाएगा, बाईस सत्ते एक सौ चौवन हो जाएगा। भला देख लीजिए, सात दूना चौदह और सात दूना चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन, यानी सात सत्ते उनचास, इधर आएगा आर स्क्वायर, यानी आर स्क्वायर बराबर कितना हुआ उनचास, स्क्वायर हटाएंगे तो इधर रूट में हो जाएगा, तो इसका वर्गमूल कितना हो गया सात, यानी त्रिज्या कितना हुआ सात आ गया आपको। तो क्या निकालना था, परिधि। तो परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर, यानी दो पाई के मान बाईस बटे सात और आर कितना आया है सात, सात से सात कट गया, गुना कर दीजिए दो और बाईस के कितना आ गया चौवालीस, इसका ऑप्शन सी सेंटीमीटर सही, यानी सी चौवालीस सेंटीमीटर सही हुआ। देखिए समझिए उसके बाद बनाइए। वृत्त का क्षेत्रफल दिया हुआ था तो पाई आर स्क्वायर पर आर के मान निकाल लिए है, उसके बाद परिधि टू पाई आर है, उस पर सूत्र से निकाल दिए हैं। ठीक है, चलिए दस है, निम्नलिखित में कौन द्विघात समीकरण है? द्विघात समीकरण उसे कहते हैं जिसका घात दो हो, उसे क्या कहते हैं, द्विघात समीकरण कहते हैं। तो इसमें से आपसे पूछ रहा है कि कौन द्विघात समीकरण है, तो इसको हम हल करके देखना पड़ेगा, ऐसे नहीं पता चलेगा कि कौन है। ठीक है, तो देखिए x प्लस एक स्क्वायर है और टू एक्स माइनस थ्री है, तो इसमें से करेंगे कि x प्लस एक का स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर जिस तरह से होता है प्लस टू ए बी, तो टू एक्स हो जाएगा प्लस बी का तो एक, उसके बाद टू एक्स माइनस थ्री, तो x square plus two x और इधर आएगा तो माइनस टू एक्स और ये प्लस वन, इधर माइनस थ्री है तो इधर आएगा तो ये तीन दूना ये छह होगा, यहाँ छह होगा तो माइनस छह है तो प्लस छह हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा ये दो से दो कट जाएगा, समझे, एक्स स्क्वायर प्लस छह एक सात हो जाएगा बराबर जीरो। ये द्विघात समीकरण है, ठीक है ना, ये क्या है, द्विघात समीकरण है पहला। और दूसरा देख लेते हैं, दूसरा।
दूसरा, इस दोनों को गुना कर दीजिए, इसको गुना कर दीजिए, समझे? तो आपको क्या आएगा, जैसे x में x से गुना करेंगे एक्स स्क्वायर, इधर भी x, देखिए एक्स स्क्वायर से इसमें एक्स स्क्वायर कट जाएगा, यानी द्विघात समीकरण नहीं है, ठीक है। इसको हल कीजिएगा ना तो द्विघात समीकरण नहीं होगा। उसके बाद देखिए, यह देखिए x square plus three x और प्लस वन बराबर एक्स माइनस दो, यहाँ ए, ये भी अगर ये स्क्वायर है, हाँ ये स्क्वायर है तो ये भी द्विघात समीकरण है, ठीक है, जिसका घात दो हो तो द्विघात समीकरण का, तो इसका आंसर ए और सी सही होगा, ठीक। तो याद रखिएगा, इसी तरह से आप पहचान सकते हैं कि कौन द्विघात समीकरण है कौन नहीं है, समझे। हमें टाइपिंग में दोनों दिया गया है द्विघात समीकरण, और ये क्वेश्चन सभी काफी महत्वपूर्ण है, या इस तरह के क्वेश्चन हमेशा पूछा गया है, वही क्वेश्चन था जो पूछा गया है। तो प्लीज आप लोग जरूर देखिए, और प्लीज अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर कीजिए, और नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और हाँ, जितना मैथ का ऑब्जेक्टिव का क्लास ले रहे हैं उसको जरूर देखिए, क्योंकि इसमें आपको एग्जाम में आना ही आना है, ठीक है ना। तो जरूर देखिए, इस तरह का क्वेश्चन हमेशा रहता है। तो आप सभी को जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।